मेरे पास बंगला है, गारी है, बैंक बैलेंस है ऐसा कुछ नहीं है मेरे पास लेकिन आज़न बात करने वाले हमारे भारत की हमारे भारत में ऐसा क्या है जो नहीं मिल सकता चाहे बात भूत प्रेत की हो या कई रहसे की अब हमारे भारत में इतने सारे रहसे हैं कि हम चाहें भी तो उन्हें नहीं सुलजा सकते हैं ऐसा ही एक रहसे है थिरुवानंत पुरम के पद्मनाबस्वामी मंदिर का उस मंदिर में बटाया जाता है कि ऐसे दर्वाजे हैं जिन्हें खोलने के बाद हो सकता है सर्वनाश और ये भी कहा जाता है कि उस मंदिर के पीछे उस दर्वाजे में इतना सोना है, इतना सारा सोना कि हमारी गवर्मेंट को कभी भी सोने की कमी नहीं होगी तो आज जी एने प्रैक्सिन मैं पीती के टारिया आप सब का बहुत-बहुत स्वाहत करें भारत के केरल राजे के तिरुवनंत पूरम में स्थित पद्म नाभस्वामी मंदिर है, जो कि भगवान विष्णू का प्राचीन हिंदू मंदिर माना जाता है ये केरल के प्रसिद धार्मिक स्थलो में से एक है, इस मंदिर को देखने के लिए दूर-दूर से लोग आया करते हैं, क्योंकि इस मंदिर को बड़ी ही सुन्दर कारीगरी से बनाया गया है और इसके पुराने डिजाइन्स मंदिर में चार चांद लगा देते हैं इस मंदिर के प्रसिद होने का कारण इसके छे दर्वाजे हैं, जिनको खोलने का आदेश 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया था जिन में से एक के बाद एक करके पाश दर्वाजों को खोला गया उन पाश दर्वाजों में से पुराने सोने की मूर्तियां, तिजोरियां, सोने के सिक्के और भी कई सारे हैरान कर देने वाली चीजें मिली और इस खजाने की कीमत अर्बो कर्बो में लगाई गई बताया जाता है कि करीब सौ से जादा साल पहले भी इन दर्वाजों को खोलने की कोशिश की गई थी पर उस समय दर्वाजे के अंदर से कोबरा साप का एक जुन्ड बहार आया जिससे कि सब ने डरके मारे इन दर्वाजों को वापिस बंद कर दिया सोचिए अगर इन पांच दर्वाजों में इतना सोना मिला है तो छटे दर्वाजे को क्यों नहीं खोला गया लेकिन जब छटे दर्वाजे को खोलने की बारी आई तो इस छटे दर्वाजे पर दो सापके निशान बने हुए हैं जो इसको खोलने से रोकते हैं और इसको खत्रे का एक रूप भी बताया गया है कि इस दर्वाजे को नहीं खोलना चाहिए जब मंदिर से जोड़े लोग और आसपास रहने वालों लोगों को पता लगा तो उन्होंने इसका विरोध किया और कोट में इसके खिलाफ केस भी धर्ज कर दिया उन्होंने एक रीच्वल बनाया है जिसको वे देव प्रसन्नम कहते हैं इस रीच्वल में वे भगवान से पूछते हैं कि इस छटे दर्वाजे को खोलना चाहिए या नहीं इस रीच्वल के बाद उस दर्वाजे को बंध ही रहने दिया और बताया जाता है कि अगर ये दर्वाजा खुल गया तो बहुत भयंकर तूफान और सुनामी आ सकती है जिससे की सब तहस नहस हो जाएगा उस मंदिर की अनुसार उसमें एक विशाल कायब पंचमुक कोबरा भी मौजूद है जो कि उस खजाने की रक्षा कर रहा है और जिन सदस्यों की टीम ने इसको खोलने की कोशिश की थी उनकी मृत्यू भी हो चुकी है तो इस दर्वाजे की पीछे क्या है ये एक रहसे ही बन चुका है हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर बताईगा और अगर आपके कोई सवाल है तो हमें फीडबैक जरूर दीजेगा हम हर सवाल कर जवाब जरूर देगे है है